हमारी आज की रेस्पी है करले की सबजी अगर आप इस तरीके से करले बनाएंगे तो करले कभी भी कड़वे नहीं आएंगे उनका बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा मैंने करले को काट लिया है और उन्हें हम पानी में उबलने के लिए डाल देते हैं बस उबाल आने तक ह आप आफ इसे अच्छे से भून कर हमें दर-दरा पाउडर बना लिया है तयां लिया है तशे से रहा हुआ चलाते हों बुनना दें पहले नमक अब इस पर दाल देते हैं मसाला जो में बनाया था आप आप सब्सने के ले पर हमारे करले की सबजी बन करके तयार हो चुकी है एक बार आप इस तरीके से करेने की सब्जी बना कर देखिए